हेलो फ्रेंड्स आज हम लोग continue करने जा रहे हैं integration exercise 7.6 जो बहुत ही famous नाम से जाना जाता है by parts तो केसे हैं आप लोग तो ठीक है आज हम लोगे start करते हैं integration exercise 7.6 question number 1 to 12 अब देखिए by parts होता क्या अब तक हम लोग क्या क्या पढ़ चुके हैं substitution पढ़ लिए partial fraction पढ़ चुके हैं एक नया method यहां पर क्या आया by parts तो सबसे पहले बात यह आती कि हम by parts apply कहां पर करेंगे तो by parts कहां पर apply होगा जहां पर आपको दो function multiple के form में दिया होगा first condition दो function multiple के form में दिया होगा second दोनों function different होना चाहिए fx और gx क्या होना चाहिए different होना चाहिए मतला एक अगर log x है तो दूसरा क्या होगा sin x होना चाहिए मतला एक trigo दूसरा log या अगर एक e to the power x मतला exponent है तो दूसरा algebra होना चाहिए या दूसरा trigo होना चाहिए मतला two different होना चाहिए to same function नहीं that means अगर two same function अगर दिया हुआ है integrate sin x into cos x तो यहाँ पर देखिए sin x और cos x दोनों same function है तो by part क्यों लगा है यहाँ पर 1 by 2 से divide करेंगे 2 से multiply करेंगे और dx याद किज़ें यह क्या हो जागा sin 2 x sin 2 x का integration minus cos 2 x by 2 तो इस step से by part कहाँ पर apply करेंगे multiple के form में हो second कहाँ पर जहाँ पर दो अलग-अलग function हो अब बात यह आती है कि क्या हमेशा दो अलग-अलग function होगा तो क्या हम by part apply कर सकते हैं तो आपके exam के according 7.6 जो एकसर फायज है x के according अगर दो multiple function है तो आप easy way by part लगाईए question सभी बन जाएगा लेकिन हमेशा यह जरूरी नहीं है जिसे आपका NCRT में question दिया हुआ है under root sin x dx क्या दिया हुआ है integrate under root x sin x dx यहाँ पिदे कि यह मेरा algebra है अगर दूसरा क्या trigger है लेकिन आप इसमें by part apply नहीं कर सकते हैं two different रहने के बाउजो तो इससे क्या पता चला कि हमेशा में apply नहीं कर सकते हैं लेकिन NCRT book के according अगर multiple में है तो उस type से question set किया गया है कि आप by part apply कीजेगा question बनेगा तो चलिए fx into gx यह just like क्या है आप जो differentiation में पढ़ते थे product rule वहीं यहाँ पर product है तो integrate हम कैसे करेंगे अगर यहाँ पर fx integration fx dx dx दिया हुआ है तो एक function को हम बाहर करेंगे integrate gx dx minus integrate bracket जो यहाँ पर आप बाहर कियें उसी function को यहाँ derivative किजेगा मतलब fx integrate जो function आपका gx dx यहाँ पर उसी को फिर से integrate करेंगे, bracket close करेंगे यहाँ पर क्या होगा? dx होगा अब यहाँ पर सबसे बड़ी बात यह आती है किसी हम first में integrate करें और किसी हम integration से बाहर रखें तो इस step से चोटा सा formula बहुत सुनाएंगे ilet यह होता क्या? आप i equal to inverse trig l equal to log a equal to algebra t equal to trig e equal to exponent इससे follow करते हुए आप आएए और fx इसको मानिए जो in में आपका first आ रहा उसे आप fx मान लीजिए inverse trigon i से inverse trigon inverse trigon का मतलब क्या? कुछ भी हो सकता है जैसे sine inverse x या फिर cos inverse x मतलब inverse के form में होगा log मतलब क्या? कुछ भी दिया रहेगा log x log 4x step का दिया होगा algebra मतलब क्या? 1 हो सकता है 2x हो सकता है x square हो सकता है या x cube हो सकता है trigon मतलब क्या? कुछ भी function जैसे sine x cos x या फिर 10x step का कोई function दिया रहेगा exponent मतलब e to the power x step का function दिया रहेगा तो i let के according इन में से जो मेरा first आएगा उसे हम क्या मानेंगे? fx मानेंगे उसे हम क्या करेंगे? solve करेंगे तो आईए हम लोग start करते है exercise 7.6 क्या दिया हुआ 7.6 का question number first तो आप ध्यान दिजिए चलिए question number first आपका दिया हुआ है first question है integrate x sine x dx आप ध्यान दिजिएगा यहाँ पे x x क्या algebra sine x क्या trigon तो देखिए a algebra पहले है trigon दो बाद में हम पहले fx इसको मानेंगे x को तो यहाँ पे हम apply करेंगे applying product rule यही कहलाता है product rule applying product rule क्या होता fx fx इसको मानेंगे x को तो यह क्या हैगा x integrate gx gs के second function क्या है sine x तो integrate किसे हम करेंगे sine x dx minus है उसके बाद integrate f dash x मतला इसको क्या करना differentiate करना है तो d by dx किसका x का फिर integrate किसका gx का तो gx क्या है sine x dx यहाँ पे क्या है bracket close है फिर क्या है मेरा dx है तो इस टैप से देखिए आप अगर इसे integrate करते हैं तो क्या आएगा x sine x का integration क्या होगा minus cos x minus यहाँ पे ध्याँ देजे integrate यह है dx का integration x का integration 1 तो यहाँ पे 1 होगा अब यहाँ पे आप sine x का integrate किजेगा क्या होगा minus cos x minus cos x dx तो आप यहाँ पे ध्याँ देए यह क्या होगा minus x cos x minus into minus क्या होगा plus integrate किसको-Cos X यहां पे क्या Danny X है आप यहां पना प्लशक क sarà लिए- टो finally आपको क्या अब आ रहा है दिखिए minus X-Cos X plus cross X का integration क्या होता है साइन एक्स प्लस अर्बिर्ट्रीए कौंस्टेंट C टो हमक्राइब क्या है प्रिजेब्रा है से लिए लेक्स क्या है द्रीब्व है तो हम F किसे मानेंगे बाहर किसे करेंगे algebra को मतला x को तो applying by parts फर्मों क्या होता f x integrate gx minus integrate under bracket f dash x integrate gx break it close dx तो गरा f x क्या होगा x x integrate sin 3x dx minus integrate break it d by dx कि इसको करना f dash x f x को x क्या है x तो या पर x लिखेंगे integrate sin gx break it close dx x तो यह x होगा sin 3x का integration क्या होगा minus cos 3x और यहा 3x साथ multiply क्या होगा divide होगा minus integrate x का differentiation क्या होगा 1 तो 1 लिखेंगे फिर sin 3x का integration क्या होगा minus cos 3x by 3 और dx तो दिखे यह क्या होगा minus x cos 3x by 3 minus 1 तो minus क्या होगा plus 3 क्या है अर्वेटी तिर मेरा constant इसे हम 1 by 3 बाहर कर रहे हैं integrate cos 3x dx तो यह क्या है, minus x cos 3x by 3 plus 1 by 3 अब इसे हम integrate कर रहे हैं cos 3x integration sin 3x और यहां भी 3x से साथ क्या multiply क्या होगा तो finally मेरा answer क्या हुआ minus x cos 3x by 3 plus 3 3 जा 9 1 by 9 sin 3x plus c तो मेरा final answer तो देखिए 3 क्या दिया हुआ है integrate x square e to the power x dx x square e to the power x dx तो देखिए i late अगर आप use करते हैं लास्ट में te algebra last में था i late algebra पहले हैं यहां पर exponent मेरा last में था यात किज़े क्या था i late exponent बाद में आएगा तो fx मेरा क्या होगा और चलिए एक बार हम formula को लिख लेते हैं formula क्या था fx into gx तो यहां पर formula देखिए क्या था fx integrate gx minus integrate bracket f dash x फिर क्या था integrate gx फिर ही मेरा यहां पर क्या था bracket close dx तो चलिए यहां पर fx क्या होगा x square integrate gx यहां पर ध्यान दीजे x square का integration क्या होता है differentiation 2x और यहां पर फिर क्या आएगा e to the power x dx आप यहां से bracket हटा दीजे आप finally देखिए फिर से मेरा यहां पर product rule apply होगा यहां पर देखिए यह fx होगा यह मेरा gx होगा तो फिर से आप इसे product rule यहां पर apply करें होगा तो यहां पर लिख देए again applying product rule product rule तो यह मेरा क्या है x square e to the power x minus 2 coefficient इसको बाहर करते हैं तो फिर से यहां पर फर्मूला apply करें है क्या होता है fx x integrate e to the power x minus यहां पर क्या होता है integrate फिर क्या था bracket था और इसे differentiate करते थे तो d by dx into x फिर integrate करते थे इसी function को e to the power x और यहां पर हम क्या करते थे bracket close करते थे और यहां पर क्या लिखते थे dx लिखते थे ठीक है चलिए तो यह मेरा क्या आगिया देखे x square e to the power x यहां पर minus 2 चलिए x e to the power x का integration क्या होगा e to the power x minus अब आग यहां पर अगर ध्यान दें तो यह आपका क्या होगा dx by dx का integration क्या होगा 1 और e to the power x का integration आपको क्या हैगा e to the power x और यहां पर अब क्या होगा dx होगा तो ध्यान देजे फिर से यह क्या आ रहा है x square e to the power x minus 2 x e to the power x minus e to the power x का आप यहां पर integrate कीजे तो क्या हैगा e to the power x plus arbitrary constant c अब यहां पर देखे क्या आ गया multiply कर दिजे तूसे x square e to the power x minus minus 2 x e to the power x minus plus 2 e to the power x plus c अब यहां से आप e to the power x को common ले लिजे तो e to the power x को common ले यहां पर क्या बचा x square minus 2 x plus 2 plus c 3 तो यह मेरा final answer हुआ question number 3 का तो आईए question number 4 solve करते हैं क्या दिया हुआ है integrate x log x dx आप यहां पर धियान दिजे इसमें आपका first phone आ रहा है algebra दिया हुआ है और log दिया हुआ तो दिखें log algebra मतला log पहले मतला f x हम किसे मानेंगे log x को तो हम क्या लिखें integrate log x into dx x dx आप applying by parts क्या होता formula f x integrate g x minus integrate break it f dash x integrate g x break it dx तो हम यहां पर इसे हम क्या मानेंगे इसे हम f x मान रहे इसे हम क्या मान रहे g x मान रहे चलिए तो क्या होगा log x integrate x dx minus integrate break it क्या करना है इसको derivative करना है तो d by dx किसका log x का integrate x dx break it close करेंगे dx तो चलिए log x x का integration क्या होगा x dx का x square by 2 minus देखिए log x का differentiation क्या होगा 1 by x और x dx का integration क्या होगा x square by 2 dx अब यहां पे आप ध्यान देजे log x x square by 2 minus 1 by 2 को बाहर कर दिए देखिए x से क्या होग x square कर गिया तो integrate किसे करना x dx को तो equal to हम क्या लिख सकते x square by 2 into log x minus 1 by 2 अब देखिए x का x dx का integration क्या होगा x square by 2 log x minus x square by 4 plus c तो यहांको final answer होगा question number 4 का तो आईए question number 5 solve करते हैं क्या दिए होगा integrate x log to x dx अब यहां पे ध्यान देजे applying by parts अब देखिए algebra और मेरे पास यहां पे क्या है log है तो देखिए log पहले आ रहा बाद में algebra आ रहा तो applying by parts formula क्या होता है f x integrate g x minus integrate bracket f dash x integrate g x bracket close dx तो f x मेरा क्या है log to x integrate x dx minus integrate bracket differentiate किसको करना है log to x dx को फिर integrate किसे करना है x dx bracket close dx तो चलिए log to x देखिए x dx का integration क्या होगा x square by 2 minus integrate log 2x का differentiation क्या होगा 1 by 2x फिर से 2x को differentiate करना होगा 2x का differentiation क्या होगा 2 अब देखिए into x dx का differentiation क्या होगा x square by 2 bracket close dx तो क्या आ गया इसे हम पहले लिख रहे है x square by 2 log 2x minus अब यहाँ पर भ्यान देजिए यह 2 से 2 कड़ गया x से x square कड़ गया तो यहाँ पर क्या बचा 1 by 2 बार कर दिए और यहाँ पर क्या बचा x dx अब हम इसे integrate करेंगे तो x square by 2 log 2x minus 1 by 2 x dx इसका integration क्या होगा x square by 2 plus arbitrary constant c तो यह क्या गया x square by 2 log 2x minus x square और 2 तू जा 4 प्लस c तो मेरा final answer हुआ question number 5 का तो आए question number 6 solve करते हैं आप फड़ा ध्यान दें तो question number 4 5 6 सब एक जेसा solve हो रहा है तो क्या है x square log x dx तो फिर से वही बात log x है और algebraic है तो log मेरा पहले आ रहा algebraic बाद में आ रहा हूँ तो apply by parts हम लोग f x को मानेंगे log x को मानेंगे और g x किसे मानेंगे x square को मानेंगे तो यह formula फिर से apply करेंगे तो क्या होगा log x integrate x square dx minus integrate break it देंगे f dash x मतलब किसका log x का differentiate करेंगे integrate g x मेरे पास क्या है x square x square dx break it close dx अब दियान दें log x integrate x square का integration क्या होगा x cube by 3 minus integrate log x का differentiation क्या होता है 1 by x into x square dx तो x square integration क्या होगा x cube by 3 break it close dx तो देखेंगे क्या हो गया x cube by 3 log x minus यहां पर आप ध्यान दे x से x cube कर गया क्या बचेगा x square x square dx 1 by 3 constant होचे हम बहार कर दिये तो अफिर देखेंगे क्या हो गया x cube by 3 log x minus 1 by 3 और x square dx का integration क्या होगा x cube by 3 plus c तो finally मेरा answer क्या है x plus c तो यह आपको final answer वो question number 6 का तो आईए question number 7 solve करते हैं अब तक जो हम question solve किये थे 1 to 6 किसी में inverse नहीं आया था यह first question है जिसमें inverse आ रहा है तो यहां पर देखिए highlight में first में क्या है i है मतलब inverse that means हमको sine inverse x क्या मानना होगा fx उसे हमको बाहर रखना होगा और x क्या algebra है तो इसे हमको gx मनना होगा तो applying product rule यह मेरा formula है तो sine inverse x यह आपके क्या रखेंगे fx यह आपके sine inverse x integrate x dx minus integrate f dash x मतलब sine inverse x का differentiation integrate gx क्या integrate x dx break it close dx तो sine inverse x यहाँ पे x dx का integration क्या होगा x square by 2 minus integrate sine inverse x का differentiation क्या होगा 1 by under root 1 minus x square और x dx का integration क्या होगा x square by 2 break it close dx चलिए तो यह क्या हो गया x square by 2 sine inverse x minus देखे 2 coefficient बाहर करे 1 by 2 तो यह क्या हो गया x square by under root 1 minus x square इसको आप अब यहाँ पे integrate करना होगा तो अब ध्यान दिजे यहाँ पे आप डायटली product formula apply नहीं कर सकते हैं यहाँ पे by part भी नहीं लग रहा है by part नहीं लग रहा product formula नहीं लग रहा parcel fraction नहीं लग रहा है तो अब हम यहाँ पे कर क्या रहे है tricky में देखिए इस type का question हम लोग previous exercise में बना चुके है 1 minus x square जो आपका denominator है उसी term को हम यहाँ पे लिखना चाह रहे है तो यहाँ पे क्या है 1 minus x square मतलब यहाँ पे क्या लिखेंगे minus x square तो इस minus को आप अंदर ले आए यहाँ पे minus होगा तो यहाँ पे क्या हो जाएगा plus होगा चलिए अब हमको यहाँ पे द्यान देजे x square by 2 sin inverse x plus 1 by 2 integrate करना है minus x square under root 1 minus x square को तो हम क्या बोले जो मेरा denominator में है उसी को numerator में बनाना है तो denominator में क्या है 1 minus x square तो यहाँ पे कर रहे है 1 minus x square 1 को add किये तो हम यहाँ पे क्या करेंगे 1 को subtract भी करेंगे तो क्या हुआ x by 2 sin inverse x plus 1 by 2 ब्रिकेट में लिखेंगे integrate अब इन दोनों function को हम अलग कर रहे हैं और इससे अलग कर रहे है तो 1 minus x square by under root 1 minus x square dx minus integrate 1 by under root 1 minus x square तो यह क्या हो गया x square by 2 sin inverse x plus 1 by 2 break it अब यहाँ पे देखिए 1 minus x square numerator में नीचे क्या है 1 minus x square मतलब numerator में power कितना है 1 और denominator power कितना है 1 by 2 यह above जाएगा 1 minus 1 by 2 तो क्या होगा 1 by 2 तो उसी को लिखे under root 1 minus x square dx integrate 1 by under root 1 minus x square dx तो आप देखें क्या हुआ x by 2 x square by 2 sin inverse plus 1 by 2 अब आप यहाँ पे ध्यान दे तो आपको कौन सा formula है under root a square minus x square क्या होता था x by 2 under root a square minus x square plus a square by 2 sin inverse x by a तो इसी formula को यहाँ पे apply कर रहे यह देखिए x by 2 under root a square minus x square a के प्लेस पे क्या है 1 plus a square by 2 तो a के प्लेस पे क्या है 1 तो 1 square by 2 sin inverse x by a a के प्लेस पे क्या 1 यह मेरा total formula हुआ इसका integration का minus sin है minus sin b integrate 1 by under root 1 minus x square तो अब ध्यान दीजे आपको कौन सा formula है integrate 1 by under root a square minus x square तो क्या था sin inverse x by a तो minus sin inverse x by a a के प्लेस पे क्या 1 है अब ध्यान दीजे x square by 2 sin inverse x 1 by 2 से सभी को multiply कर दे रहे तो x 2 into 2 x by 4 under root 1 minus x square 1 का है square 1 यहाँ पे 2 है 2 to 4 1 by 4 sin inverse x minus 1 by 2 यह भी multiply होगा sin inverse x plus c sorry अब यहाँ पे ध्यान दीजे sin inverse x, sin inverse x, sin inverse x तो हम sin inverse x को common ले रहे तो यहाँ पे क्या बचा x square by 2 plus यहाँ पे क्या बचा 1 by 4 माइनस यहाँ पे क्या बचा 1 by 2 अब इस टर्म को मिकरे x by 4 under root 1 minus x square तो sin inverse x यहाँ पे यहाँ पे यहाँ पे 4 आएगा 2 to 4 2 x square plus 1 minus 2 to 4 मतल़ 2 plus x by 4 under root 1 minus x square plus c अब इसे solve कर दीजे तो आपको final answer आएगा तो देखिए आपको क्या final answer आएगा चलिए तो यह मेरा क्या है इसे solve कर रहे है sin inverse x sin inverse x यहाँ पे ध्याँ दीए क्या है 2 x square 1 plus 1 minus 2 यह क्या होगा minus 1 और by 4 तो हम लिख सकते हैं by 4 plus यह क्या है xy4 integrate 1 sorry under root 1 minus x square plus c तो यह आपको final answer हुआ question number 7 का चलिए question number 8 solve करते हैं क्या दिया है integrate x 10 inverse x dx तो देखिए पिछले question 7 में भी inverse था यहाँ पे भी inverse है तो 10 inverse x i देखिए i से क्या होता है inverse तो i है और x है मतलब क्या algebra है तो हम fx क्या मानेंगे i को मतलब 10 inverse x को तो applying by parts तो fx क्या होगा 10 inverse x integrate x dx minus integrate bracket differentiate किसका करना है 10 inverse x by dx integrate x dx bracket close dx तो अब दियान दिजे 10 inverse x integration x dx के क्या होगा x square by 2 minus integrate अब यहां पर दियान दिजे bracket में क्या होगा 10 inverse x का differentiation क्या होता 1 by 1 plus x square और x dx का integration क्या होगा x square by 2 और यहां bracket close कर रहे यह क्या होगा dx तो x square by 2 10 inverse x minus देखिए by 2 क्या है constant है 1 by 2 integrate क्या होगा x square by 1 plus x square तो आब दियान दिजे यहां पर हम direct by part नहीं apply कर सक रहे नहीं partial fraction नहीं यहां पर हम substitution apply करेंगे तो फिर से question number 7 जिसे हम क्या कर रहे है जो मेरा denominator का term है उसी को हम एभब में लिख रहे है तो denominator में क्या है 1 plus x square तो हम यहां क्या कर रहे है 1 को plus कि जब 1 को plus कि कर रहे है अब इन दोनों term हम क्या अलग कर रहे है तो देखे क्या होगा x square by 2 10 inverse x minus 1 by 2 break it integrate 1 plus x square by 1 plus x square dx minus minus integrate क्या होगा 1 by 1 plus x square dx तो देखे क्या होगा x square by 2 10 inverse x minus 1 by 2 देखे 1 plus x square से 1 plus x square कर गया तो integrate dx minus integration किसका 1 by 1 plus x square तो ये क्या हो गया x square by 2 10 inverse x माइनस 1 by 2 dx का integration x माइनस अब यहाँ पे अब ध्यान दिजे integrate 1 by 1 plus x square क्या फर्मूला है यहाँ पे 1 by a square plus x square क्या होता है 1 by a 10 inverse x by a तो 1 by a 10 inverse x by a 1 तो 1 लिखें चलिए तो क्या हो गया x square by 2 10 inverse minus x से सभी 1 by 2 से सभी को multiply कर दिजे तो यह क्या हो गया x by 2 minus minus plus 10 inverse और 1 by 2 10 inverse x by 2 plus c तो यह मेरो final answer हो question number 8 का तो आईए question number 9 discuss करते हैं क्या दिया हुआ integrate x cos inverse x तो हम लोग कौन सा क्या बना रहें by parts से यूज़ कर रहे हैं तो देखिए highlight यहां पर हम यूज़ कर सकते हैं तो i से क्या होता inverse देखिए दो function है inverse और algebraic है तो i से inverse यह से algebraic function तो सबसे परला हम किसी मानेंगे i मानेंगे inverse को तो fx किसे मान रहे है cos inverse को और gx किसे मान रहे है x को using by parts तो क्या होता integrate fx gx यह आपका formula हुआ by parts का तो अब देखिए fx का यह पर क्या लिखे है cos inverse x integrate x dx minus integrate f dash x मतलब जो यहां पर आपका fx है उसका differentiation तो d cos inverse x by dx integrate gx और gx मेरा क्या है x है तो x dx break it close dx चलिए तो cos inverse x का integration क्या होगा x square y2 minus यहाँ पर देखिए cos inverse x का differentiation क्या होता है minus 1 by under root 1 minus x square और x का integration x square y2 तो देखिए अब इससे पहले लिख रहे है यहाँ पर क्या लिख रहे है x square by 2 cos inverse x minus अब यहाँ देखिए 1 by 2 coefficient को हम बाहर करूए तो 1 by 2 को बाहर किए integrate minus x square by under root 1 minus x square अब यहाँ पर ध्यान देजे direct हम यहाँ पर फिर से substitution भी apply नहीं कर पा रहे है नहीं यहाँ पर हम by parts apply कर पा रहे है तब हम क्या कर रहे है जब भी step का question आएगा तो जो denominator का term होगा उसी term में आप यहाँ पर numerator को लिखने कोशिस कीजे तो नीचे क्या 1 minus x square तो देखिए उपर में लिख रहे है इस term को देखिए हम लिख रहे है 1 minus x square क्योंकि यहाँ पर 1 क्या क्या add किये तो यहाँ पर 1 को क्या करना होगा subtract भी करना होगा तो इस term को हम इस form में लिख देए चलिए अब यहाँ पर देखिए क्या x square by 2 cos inverse x minus 1 by 2 को मबार कर दिए अब यहाँ पर दिखान देजे 1 minus x square इस term को हम एक साथ लिख रहे है तो 1 minus x square minus का sign है minus लिखे integrate 1 by under root 1 minus x square अब यहाँ पर देखिए क्या हुआ x square by 2 cos inverse x minus 1 by 2 देखिए यहाँ पर क्या है 1 minus x square पर पर पावर कितना है 1 और नीचे क्या है 1 minus x square क्या है under root मतलब नीचे power क्या है 1 by 2 मतलब एबब में मेरा power क्या है 1 और नीचे क्या है 1 by 2 जब यह जाएगा numerator में तो क्या होगा minus 1 by 2 यहाँ जब हम solve करेंगे तो क्या हैगा 1 by 2 1 by 2 का मतलब under root 1 minus x square यहाँ पर confuse मत किजेगा power 1 यहाँ क्या 1 by 2 यह उपर में जाएगा तो क्या होगा minus 1 by 2 और सब्टेट करके यह लिखेंगे minus integrate 1 by under root 1 minus x square x square by 2 cos inverse x minus 1 by 2 अब आप यहाँ पर ध्यान दीजे आपका कौन सा formula है यहाँ किजे हम क्या बोले थे एक formula है जो 60 to 70% आपका पुरा cover कर रहा है तो यहाँ पर 1 minus x square का क्या होगा a square minus x square क्या होता है x square by 2 under root a square minus x square plus a square by 2 sin inverse x तो देखिए उसी formula हम यहाँ पर substitute कर रहे है क्या है x square by 2 under root 1 minus x square plus a square by 2 a के place पर क्या है 1 तो 1 का square by 2 sin inverse x by a a के place पर क्या है 1 तो यह जो मेरा formula है इस term के बदले हम यहाँ पर यह लिखे है minus का sign दिए है अब देखिए यहाँ पर एक और आपका formula है integrate 1 by under root a square minus x square क्या होता है sin inverse x by a तो इसी कौम यह लिखे है minus sin लिखे sin inverse x by a एके place पर क्या है 1 तो यहाँ पर 1 को लिखे है तो धियान दिए x square by 2 cos inverse x minus 1 by 2 इसे हम लिखे है x square by 2 under root 1 minus x square 1 का square क्या होगा 1 by 2 अब यहाँ पर धियान दिए sin inverse x मेरा यहाँ पर भी है sin inverse x मेरा यहाँ पर भी है तो हम common लिए तो यहाँ पर क्या बचा 1 by 2 minus 1 तो एक step देखे x square by 2 cos inverse x minus 1 by 2 bracket x square by 2 under root 1 minus x square अब यहाँ पर धियान दिए 1 by 2 minus 1 क्या होगा minus 1 by 2 और minus plus क्या होजगा minus तो इसी कम लिए लिखे minus 1 by 2 और sin inverse x अब इस 1 by 2 से हम सभी को multiply करके दे रहे तो x square by 2 cos inverse x minus x square 2 से multiply किज़े x square by 4 under root 1 minus x square minus minus plus 1 by 2 और यह 2 से multiply किज़े 1 by 4 sin inverse x plus c तो यह आपका final answer होग question number 9 का अब जब NCRT में जाएगा तो आपको यह answer नहीं मिलेगा देखिए answer slightly difference हो सकता है integration में क्योंकि यहाँ पर हम जो coefficient लेते arbitrary constant लेते से हो क्या है किसी कुछ पता नहीं है कोई और यहाँ पर substitute करेगा किसी और माली जिए trigger method से बनाएगा तब यहाँ पर कुछ और answer आ सकता है तो answer slightly different होता है उस पर आप मज जाएगा तो यह आपका क्या है final answer हुआ question number 9 का तो आईए question number 10 solve करते है क्या दिए हुआ हुआ है integrate sin inverse x का hall square अब अब आप यहाँ पर ध्यान दिजी तो algebraic function तो देखिए अब यह मेरा क्या हो गया inverse हो गया 1 क्या हुआ algebraic function हुआ तो अब यहाँ पर देखिए मेरा fx कौन सा function होगा हम पहले किसे मानेंगे inverse function को तो यह मेरा क्या हो जागा fx होगा और यह मेरा क्या होगा gx होगा तो अब यहाँ पर ध्यान दिजिए by using, using by parts हम use कर रहे हैं sin inverse x का hall square integrate 1 का dx minus integrate bracket close कर रहे हैं differentiation किसका? fx का, मतलब sin inverse x का hall square integrate 1 dx, bracket close dx अब देखिए, sin inverse x का hall square, dx का integration क्या होगा? x minus integrate, अब यहाँ पर ध्यान दिजिए sin inverse x का differentiation क्या होगा? क्योंकि यहाँ पर sin inverse x का hall square इसका differentiation पर ले क्या होगा? 2 sin inverse x और फिर से हमको sin inverse x को differentiate करना होगा तो sin inverse x का hall square का क्या होगा? 2 sin inverse x और फिर sin inverse x का differentiation क्या होगा? 1 by under root 1 minus x square यहाँ पर confuse मत किजिएगा integrate 1 dx और 1 का फिर क्या होगा? 1 का 1 dx का क्या होगा x होगा और ये dx तो अब ध्यान दिजे sin inverse x का holly square x यह यहाँ पे जो मेरा coefficient 2 था बाहर कर दिये integrate x sin inverse x under root 1 1 by under root 1 minus x square अब यहाँ पे ध्यान दिजे यह मेरा 3-3 function यहाँ पे है और by parts कहाँ पे लगाते है 2 function यहाँ पे होता है तो इस function को हम क्या कर रहे हैं I1 let कर रहे है अब हम I1 किसे माने I1 integrate x sin inverse under root 1 minus x square अब देखे हम क्या कर रहे है sin inverse x को हम t substitute कर रहे है differentiate both side with respect to x तो dt by dx sin inverse x का differentiation 1 by under root 1 minus x square तो dx equal to क्या हो गया cross multiply कर दिजे under root 1 minus x square dt अब इस dx का value यहाँ पे हम substitute कर रहे है तो देखे है I1 क्या होगा integrate x के plus पे x sin inverse को क्या हम substitute करे है t तो t लिख रहे है under root 1 minus x square और dx और dx का मेरा value क्या आया है under root 1 minus x square into dt तो इसको हम लिख दिए हैं अब देखे है under root 1 minus x square under root 1 minus x square कर दिए है तो अब यहाँ पे I1 क्या होगा integrate x t dt क्योंकि dt के respect में कर रहे है तो x यहाँ पे नहीं रहना चाहिए अब यहाँ पे ध्यान दिए sin inverse x को जब हम t मान रहे है तो क्या यह sin उस side जाएगा आप उसको reverse कीजिए यहाँ पे क्या हो जाएगा sin t equal to x तो x के place में क्या लिखे है sin t लिखे है अब यहाँ पे ध्यान दिए फिर से हम यहाँ पे using by parts कर रहे है एक क्या है trigger function एक क्या है algebraic function तो algebraic मेरा पहले आता है trigger बाद में आता है तो हम fx किसों मान रेड t को तो t integrate sin t minus integrate black or close यह अब यहाँ पे ध्यान दिजे differentiate किसका करना है t का तो dt by dt integrate sin t sin t dt break or close dt तो यहाँ पे t integrate देखिए sin t का difference integration क्या होगा minus cos t minus dt by dt कर जाएगा क्या होगा 1 integrate sin t का यहाँ पे ध्यान दिजे integration क्या होता minus cos t और यह मेरा क्या है dt है तो minus t cos देखिए यहाँ पे plus minus क्या होगा minus t cos t अब यहाँ पे ध्यान दिजे minus minus plus integrate cos t dt तो यहाँ पे क्या है minus t cos t cos t का integration sin t plus c अब हम t का value substitute कर रहे t हम किसे माने थे sin inverse x को t sin inverse x cos t का value क्या है sin inverse x plus sin t का value क्या है sin inverse x यहाँ क्या हम substitute किए तो minus sine inverse x अब यहां पे ध्यान देजी क्या है cos sine inverse x अगर यहां पे cos होता तो यहां पे cos कर जाता तो यहां पे cos और cos inverse कर जाता है मतल़ sign inverse के जर्पर हमको क्या लाना है cos inverse क्या लाना है cos inverse तो देखिए अगर sin का angle इस टाइब से होगा मालेजी यह आपका 90 degree तो sin inverse x क्या है? x यहाँ पे है, तो sin theta equaled क्या होता है? p by h, मतलब x, और यहाँ पे क्या है? 1 है, तो cos में convert करने हैं, यहाँ पे pythagoras theorem लगाएगे, यह क्या होगा? 1 minus x square, तो अब यहाँ पे ध्यान दिजा है, हम क्या कर रहे हैं? cos और sin inverse को क्या लिख रहे हैं? cos inverse और cos क्या होता है, b by h, b के place पर क्या है? under root 1 minus x square, h के place पर क्या है? 1, तो हम यहाँ पे cos inverse under root 1 minus x square by 1 क्यों cos inverse क्योंकि cos से cos inverse यहाँ पे कड़ जाएगा अब यहाँ पे देखिए sin sin inverse कड़ यहाँ पे क्या बच्छा x plus c उसी type से minus sin inverse x cos से cos inverse कड़ यहाँ पे क्या हुआ under root 1 minus x square plus x plus c यह किसका value में रहाया i1 का अब इस i1 का value हम i में substitute कर देंगे तो मेरा final answer आगा question number 10 का चलिए तो question number 10 आगे बढ़ाते हैं देखिए क्या दिया हुआ तो यहाँ पे ध्यान दीजे मेरा i equal to क्या होगा i equal to होगा x sin inverse x का whole square minus 2 i1 तो i1 मेरा क्या आया है minus sin inverse x into under root 1 minus x square plus x plus c अब 2 से multiply कर दी मेरा final answer आएगा तो यह क्या हो गया x sin inverse x का whole square minus minus plus 2 इसे हम पारले लिखे रहां दीजे 1 minus x square और यह क्या है sin inverse x और यहाँ पे दिया है minus plus minus x plus c i1 let किये थे just वहीं से यह start हुआ है कोई changing नहीं है question number 10 का जो हम i1 solution किये थे यही i1 यहाँ पे solution है सिर्फ फर्क क्या था हूँ आपे sin inverse x था है यहाँ पे क्या है cos inverse x है तो चलिए as it is हम लोग solve करते है तो t equal to क्या मालने cos inverse x अब देखिए differentiate both side with respect to x तो dt by dx cos inverse का differentiation minus 1 by under root 1 minus x square तो यहाँ से dx का value क्या आगया minus under root 1 minus x square dt अब इस dx का value यहाँ के हम substitute कर रहे है तो integrate x के place पे x cos inverse क्या आगया है t, t निचे क्या दिए हूँ under root 1 minus x square under root 1 minus x square और dx तो dx का value क्या आया minus under root 1 minus x square dt तो देखिए 1 minus x square 1 minus x square कर दिए है तो i equal to क्या आया minus integrate x t dt क्योंकि यह dt का function है तो x तो यहाँ पे रहना नहीं चाहिए तो अब यहाँ पे cos inverse t है तो यह cos इस सेड़ जाएगा cos t equal to क्या होगा x मतला x का value क्या लिख सकते है cos t फिर से हम लोग using by parts कर रहे है minus sign है minus को लिखे है अब यहाँ पे ध्यान दिए यह क्या है t algebra cos क्या है trigo तो algebra पहले आता है trigo बाद में आता है इसे हम क्या मानेंगे fx मानेंगे और इसे हम क्या मानेंगे gx मानेंगे इसे 1 मानें इसे 2 मानें जैसे आपको easy लगे तो हम क्या करें t को भार के integrate cos t minus integrate अब t को क्या करना है differentiate करना तो dt by t integrate cos t dt break it close dt अब यहाँ पर दिए minus sign है minus sign लिखे t cos t का integration क्या होगा sine t minus dt by dt कर जाएगा यहाँ पर क्या होगा 1 और cos t का integration sine t और यह क्या होगा dt अब यहाँ पर जाहन जिए minus bracket जिए t sine t अब sine t का integration क्या होगा minus cos t तो अब यहां पर द्यान दिए, minus से multiply कर दिए, minus t sin t, minus minus क्या होगा है? plus, लेकिन इस sin से multiply होगा, तो क्या हो जागा? minus, और यह cos t plus c अब हम क्या करेंगे? t का value substitute करेंगे तो हम t क्या माने? cos inverse x, तो t के place पे क्या रखें? यह minus sin है, minus sin लिखें, cos inverse x, sin t, sin और t के place पे cos inverse x minus cos t, t के place पे cos inverse x अब यहां पर दिए, minus sin, minus लिखे, cos inverse x यहां पर दिखें, sin है और यहां पर cos inverse x है अगर यहां पर sin inverse x होता, तो sin और sin inverse x कडिया आता तो ध्यान दिए, cos ठीटा क्या होता? अगर यह मेरा 90 degree angle है तो cos रिटा क्या होता है B by H और B के प्लेस पे क्या है X और यहाँ पे क्या है 1 तो यह मेरा perpendicular क्या है गा 1 minus X square तो sin inverse X क्या होता है P by H बितला under root 1 minus X square 1 तो यहीं यहाँ पे हम cos inverse को sin inverse में लिखें under root 1 minus X square और cos से cos inverse कर गिया है तो minus X plus C तो अब ध्यान दीजें यहाँ पे क्या आएगा यह minus cos inverse X sin से sin inverse X कर गिया under root 1 minus X square minus X plus C अगर आप इस minus को यहाँ पे common ले लेते हैं तो यहाँ पे यह क्या होगा 1 minus X square into किसके साथ multiply यह cos inverse X cos inverse X plus X plus C तो यह आपका final answer हुआ question number 11 का तो आईए question number 12 solve करते हैं क्या दिवा है integrate X second sec square X dx यह तो बहुत easy है यहाँ ध्यान दीजे X sec square X X क्या algebraic function sec क्या अग्टेगो function तो highlight हम use करें तो A algebraic function को हम पहले मानेंगे तो using by parts FX किसों मान रहे है X को integrate sec square X dx minus integrate bracket अब differentiate किसे करते हैं integrate sec square X dx break it close dx यह मेरा formula हम substitute कर दिए हैं आईए X sec square X का integration क्या होगा 10X minus dx by dx कर जाएगा sec square X integration 10X dx फिसे यहाँ पे ध्यान देजे X 10X minus integrate अब यहाँ पे ध्यान देजे 10X का integration क्या होता है minus log cos X क्या होता है minus log cos X तो यहाँ पे I equal to क्या आएगा X 10X और minus minus क्या हो जाएगा plus log cos X plus C तो इस टाइप से हम लोग question number 1 to 12 solve के आते हैं next video के साथ क्या हैा है झाते हैं